चलिए बच्चों अब स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 1.4। बहुत ही छोटा सा एक्सरसाइज है, दो ही क्वेश्चन है, बहुत ही आसानी से ख़त्म हो जाएगा। तो इस वीडियो में सिर्फ हम एक्सरसाइज 1.4 ही देखेंगे, ठीक। और 1.5 बचेगा, हो सकता है 6 भी हो, तो उसको नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपको पता है कि दो नंबर जैसे ए और बी के बीच में आप इनफाइनाइट आप नंबर्स लिख सकते हो। क्यों? किसी भी दो नंबर के बीच में आप इनफाइनाइट नंबर लिख सकते हो, ठीक है। जैसे मैं लिख रहा हूँ, देखिए किसी भी दो नंबर ए और बी के बीच में इनफाइनाइट नंबर लिखा जा सकता है। अब एक्सरसाइज 1.4 में क्या कह रहा है? कह रहा है विजुअलाइज कीजिए 3.765 on the number line using successive magnification. उसको पता है कि ये 3.765 3 और 4 के बीच में आएगा, लेकिन इतना लिखोगे इससे अच्छा उसको डिटेलिंग करो उसकी, ठीक है। सक्सेसिव मैग्नीफिकेशन का मतलब होता है डिटेल करो उसकी, दिखाओ कि नंबर लाइन पे अच्छे से कि यहाँ पे है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना है पड़ेगा आपको, एक नंबर लाइन बनानी पड़ेगी, ठीक है। साफ़ सुथरी बेहतरीन नंबर लाइन बनाइए, क्योंकि उसने कहा ये मैग्नीफिकेशन, तो मैग्नीफिकेशन का मतलब ही होता है सफाई, ठीक है। अच्छे से दिखाना, डिटेलिंग करना। तो आप क्या करें, सबसे पहले एक आप नंबर लाइन बना लीजिए। पहले सबसे पहले एक नंबर लाइन, देखिए मैं बना रहा हूँ, मैंने एक सिंपली नंबर लाइन बनाया, ये बन के तैयार हो गई, ठीक है। अब चूँकि आप देखिए आपका हमारा नंबर क्या है, 3.765, ये नंबर है। अब आप देखिए ये नंबर, पहले आप इसमें दो, दो नंबर उठाइए, 3.7 उठाइए बस, पहले 3.7 को उठाइए। अब आप देख रहे होंगे कि 3.7 कहाँ आता है, ठीक है, 3.7 उठाइए सबसे पहले। तो ये जो 37 पॉइंट है किसके किसके बीच में आता है, तो जाहिर सी बात है 3 से ही बड़ा है और छोटा है 4 से, तो ये नंबर 3 और 4 के बीच में आता होगा, ठीक है। तो आप नंबर लाइन के एक तरफ 3 लिख दीजिए और दूसरी तरफ 4 लिख दीजिए, क्योंकि 3.7, अभी हम सिर्फ 3.7 की बातें कर रहे हैं, 3.7 कहाँ आता होगा, 3 एंड 4 के बीच में आता होगा। तो आपने जो नंबर लाइन ड्रॉ की है उसमें आप छोटे छोटे से पॉइंट लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 लीजिए, ठीक है। क्यों लेना है, क्योंकि हमें ये 3 के बाद नंबर लिखने हैं ना, उस पर 3.1 लिखना है, 3.2 लिखना है, नंबर लिखने हैं। तो एक डिजिट इसमें नंबर लिख दिया मैंने, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8 एंड 3.9। अब आप देखिए 3.7 कहाँ पे आ रहा है, ठीक है, दिख ही रहा होगा आपको 3.7।
देखिए कहाँ पे आ रहा है, ये यहाँ पे आ रहा है 3.7, ये यहाँ पे मैं इसको थोड़ा डार्क कर रहा हूँ, यस ये लाइन देखिए आप, ये 3.7 की है, ठीक है, ये 3.7 की है। अब 3.7 के बाद आप देखिए ऊपर कह रहा था 3.765, तो अब हम 3.7 के बाद 6 को ट्राई करेंगे। 3.6 अब हमें ढूंढना है, 3.7 तो हमको मिल गया, अब हमको 3.76 चाहिए, ठीक है, 3.76 चाहिए, तो एक नंबर लाइन और बनानी पड़ेगी क्योंकि उसको डिटेल से बताना है। अब उसके बीच में तो बहुत खिचपिच हो जाएगा, तो एक साफ से नम, हमें नंबर लाइन और बतानी है और बताना है कि ये आपका 3.76 यहाँ पड़ेगा, ठीक है। इसी को कहा जाता है सक्सेसिव मैग्निफिकेशन। अच्छे से लेंस लेकर दिखाइए कहाँ है, तो उसके लिए एक सेपरेट आपको नंबर लाइन फिर से बनानी पड़ेगी। अब 3.76, 3.7 और 3.8 के बीच में आएगा, ठीक है। आपका नंबर 3.76, 3.7 और 3.8 के बीच में आएगा, ठीक है। और फिर इसके बीच में वही आपने जो 9 पॉइंट खींचे थे, आपको 9 पॉइंट खींचना है, ठीक है। आप इसी नंबर लाइन के ऊपर 9 पॉइंट ले लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9। अब अच्छा एक चीज़ और करनी पड़ती है, आपको भी बताना पड़ेगा कि वो ये डॉट डॉट कर रहा हूँ मैं 3.7 वहाँ से लिया उठाया है मैंने, थोड़ा आप सफाई से बनाइएगा, मैंने हल्का सा गोल कर दिया है, थोड़ा सा अच्छे से बनाइएगा, मेरी इतनी ड्राइंग अच्छी नहीं है, आप थोड़ा सही से बना लीजिएगा। और 3.8 इस कॉर्नर में मैंने लिख दिया है, तो मैंने बताया है कि जो 3.7 3.8 मैंने लिखा है इस नंबर लाइन पे, वो दरअसल वही का उसी का पार्ट है, ठीक है। उसको मैंने मैग्नीफाई किया है, लेंस से दिखाया है कि देखिए वे उसके बीच में इतने लाइन हैं, ठीक है। वहाँ पे तो लिख नहीं सब लिख, लिख नहीं पाएंगे, तो हमने किया गया लेंस से देख के उसको बाहर निकाला है कि देखो भाई 3.7 और 3.8 के बीच में नंबर स्टार्ट करने जा रहा हूँ, वहाँ पे लिखा है ये 3.71 लिखा है उन दोनों के बीच में, 3.72 लिखा हुआ है, 3.73 लिखा हुआ है, 3.74 लिखा हुआ है, 3.75। ये जो नंबर मैं लिख रहा हूँ दरअसल ऊपर जो फर्स्ट नंबर लाइन है 3.7 3.8 उसके बीच में ये लिखा हुआ है, लेकिन चूँकि दिख नहीं पाएगा, ठीक है, और हमें डिटेलिंग करनी है तो ऐसे करना पड़ता है, इसको अलग बनाना पड़ता है और बताना पड़ता है कि ये इसी का एरिया है, ये मैंने डॉट डॉट किया है 3.7 3.8, ये बताना पड़ता है कि इसी का एरिया है। और उसके बीच में आप 3.71 3.72 ऐसी लाइन से लिख दीजिए, ओके। 3.7 के बाद 3.71 आएगा, 3.72 आएगा। हमें क्या चाहिए था 3.76, देखिए 3.76 मिल गया। अब ये 3.76 ऊपर देखिए आपको, आपको क्या चाहिए, सबसे फर्स्ट क्वेश्चन 3.765 आप चाहिए।
ठीक है, अब आपको 3.765 चाहिए, तो आपका क्वेश्चन है कि मुझे 3.765 चाहिए, 3.76 तो आपको मिल गया, अब 5 भी चाहिए, तो उसके लिए आपको अलग से नंबर लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। ठीक है, अब आपको बताना पड़ेगा कि 3.76 एंड 3.77 के बीच में फिर से हम लिखेंगे कि उन, उन दोनों के बीच में ये नंबर है। ठीक है, मैं लिख लेता हूँ फिर बताता हूँ आपको। ठीक है, देखिए मैंने डॉट डॉट किया है, ये डॉट ये बता रहा है कि वो 3.76 जो ऊपर वाला है वो दरअसल वो मैंने नीचे बना दिया है। ठीक है, ये डॉट ये बता रहा है 3.76 मैंने ऊपर से लिया है और 3.77 ये लिया है। इसके बीच में फिर से नंबर लिखने आ रहा हूँ three point three point seven six two, three point seven six three, three point seven six four, three point seven six five, point six seven, ठीक है, three point seven six seven, six eight, ऐसे क्या करेंगे हम नंबर लाइन को लाइन से लिख देंगे। ठीक है, तीन से लिख दिया है, यहाँ आपको मिल गया 3.765। यही मैं नंबर लाइन पे कह रहा था कि आप इसको विजुलाइज़ कीजिए, मैंने विजुलाइज़ कर दिया, कि मैंने एरो से बता दिया कि ये नंबर है। आप इसको ब्लैक पेन से अलग अपने आंसर में लिख देंगे, इस तरह आप नहीं दिखाएंगे, तो लिख दीजिएगा कि आपका 3.75 नंबर लाइन पे ये है। ये तो मैंने आपको बता दिया कि ये एरो से देखिए आप ग्रीन लाइन में लिखा, ये आपको मिला। तो एक नंबर लाइन 3.76 एक के बीच में सिर्फ दिखाने के लिए कि वो ये चीज़ें नंबर लाइन पर हैं, इसको इतना मैग्नीफाई करना पड़ा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है विजुलाइज कीजिए 4.26 bar on the number line. कहाँ तक देखिए 4.26 बार कह रहा है, 4 डेसिमल प्लेस तक करना है। कितने तक? 4, तो 4.2626 कर लीजिए। 26 बार का मतलब बार बार आएगा तो 4 बार लिख लीजिए, बहुत है। कह रहा है 4 डेसिमल प्लेस, देखिए 4 डेसिमल प्लेस, तो मैंने 4 तो छोड़ दिया, 2626, 4.2626, ये कह रहा है करने के लिए सेकंड वाले पार्ट में। अब आपने जिस तरह 3.765 किया है, एग्जैक्टली सेम आपको 4.2626 करना है। मैं थोड़ा सा साइड में इसको जगह बना लेता हूँ, वहाँ जगह कम हो गई थी। एक लाइन मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, एक लाइन ले लेता हूँ, ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। देखिए मैं नंबर लाइन ड्रॉ कर लिया है और वो नंबर मैंने लिख दिया है सेकंड क्वेश्चन का 4.2626। ठीक है, अब 4.2626 को वैसे ही करेंगे जैसे देखिए यहाँ पे 3.65 को किया है। पहले एक नंबर नंबर लाइन बना लेंगे। ठीक, अब आप बताइए पहले 4.2 को करेंगे, फिर धीरे से आगे बढ़ेंगे 4.26 की तरफ, फिर आगे बढ़ेंगे 4.262 की तरफ, <clears throat> फिर बढ़ेंगे 4.2626 की तरफ। तो आपका पहला 4.2 किसके बीच में आता है? 4 और 5 के बीच में, सिंपल। तो आप 4 एंड 5 लिख लीजिए। और आप ध्यान दीजिए ऊपर, पहले ऊपर चलते हैं 4 पॉइंट, तो आप इसके बीच में वही नाइन लाइन खींच लीजिए, एक नाइन लाइन आप खींच लीजिए पहले फोर और फाइव के बीच में। और देखिए मैंने लाइन इसके बीच में लिख दिया है four point one, four point two, four point three, four point four, four point five, six, seven, eight. हमें फोर पॉइंट टू देखिए मिल गया, ठीक है, फोर पॉइंट टू ये मिल गया, फोर पॉइंट टू मिल गया। अब four point two and four point three का एक नया सेपरेट हम बनाएंगे नंबर लाइन, क्योंकि वहाँ पे तो बता नहीं पाओगे आप four point two six two six, तो उसके लिए आपको सेपरेट नंबर लाइन बनानी पड़ेगी क्योंकि उसके बीच में बहुत कम स्पेस है, ठीक है, और आप बहुत खिचपिच कर देंगे। तो उसने कहा भी है कि आप इसको अच्छे से मैग्नीफाई करके बताइए, तो आपको मैग्नीफाई करने का मतलब है नया नया नंबर लाइन बनाइए और उसे बताइए एक एक चीज़ अलग कर करके, ठीक है। तो आपका जो फोर पॉइंट टू तो आगे मिल गया, आप फोर पॉइंट टू सिक्स की तरफ चलिए। तो फोर पॉइंट टू सिक्स की तरफ चलने के लिए आपको four point two and four point three ये लिखना पड़ेगा, जैसे आपने पिछले वाले में फर्स्ट पार्ट में किया था। तो ये आपको <clears throat> पहले आप लिख लीजिए, थोड़ा अच्छे से बना लीजिएगा आप। देखिए थोड़ा सा मैं आगे पीछे हो रहा है, सही से पेन इस पर चलता नहीं है। <clears throat> फिर वही काम, एक नंबर लाइन पे आप नाइन लाइनें खींच लीजिए। अच्छा, सारी लाइनें पीछे बराबर होनी चाहिए, मुझसे थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा, मतलब कोशिश करना चाहिए कि बराबर हो, हल्का फुल्का चल जाता है, लेकिन मतलब कोशिश करिए कि बराबर ही हो, अपने एक लाइन से थोड़ा बराबर बराबर बिठाइए। थोड़ा कुछ है मैथ में, आर्ट थोड़ी ना है मैथ, थोड़ा सा आगे पीछे चल जाता है। खैर देखिए फोर पॉइंट टू के बाद four point two one, four point two two, four point two three, four point two four, two five, two six, two seven, two eight and four point two nine. हमें क्या ढूंढना था? फोर पॉइंट टू हमने ऊपर ढूंढ लिया, अब उसके बीच में हम चलेंगे फोर पॉइंट टू सिक्स की तरफ। और फोर पॉइंट टू सिक्स देखिए जो अपनी नया नई नंबर लाइन बनाई ये मिला फोर पॉइंट टू सिक्स। अब इन दोनों के बीच में एक इसको वो करेंगे मैग्नीफाई। हमें क्या ढूंढना है? फोर पॉइंट टू सिक्स टू ढूंढना है, फोर पॉइंट टू सिक्स टू ढूंढना है। तो इन दोनों के बीच में एक नया नंबर लाइन बनेगा, ठीक है। एक नया नंबर, नंबर लाइन हम खींच लेते हैं, खींच लेता हूँ मैं, मैंने खींच लिया और एक तरफ लिख दिया है फोर पॉइंट टू सिक्स और एक तरफ फोर पॉइंट टू सेवन। वही लाइनें खींचते हैं जो मैंने ऊपर आपको एक अलग से बना रखी है छोटी लाइनें, फोर पॉइंट टू सिक्स और फोर पॉइंट टू सेवन के बीच में आप चलेंगे। फिर वही करिए, आप ऊपर से डॉट डॉट खींच लीजिए ताकि पता चले, ठीक है। मैंने पहले लिख दिया है, फिर अभी खींच लेता हूँ। Four point two six one, four point two six two, four point two six three, ऐसे कर करके आप इसे बनाइए। लिख दिया, ऊपर से लाइन देखिए थोड़ा टेढ़ा हो गया, आप सही से खींच लीजिएगा, मैंने बाद में मुझे याद आया लो खींच देता हूँ।
ठीक है, हमें क्या करना था, four point two six two, four point two six two मिल गया हमें। ठीक है, अब हम फिर नया नंबर बनाएंगे, एक नंबर लाइन, एक नया नंबर लाइन बनाते हैं। हमको ये देखिए यहाँ मिल गया four point two six two and four point two six two six. आपको अब हमको इसको विजुलाइज करना है, तो चलिए कर देते हैं। फिर से एक नया नंबर लाइन बनाइए। अब आप यहाँ पे लिखिए four point two six two, four point two six three. ठीक है, ऊपर से डॉट डॉट कर दीजिए ताकि पता चले कि ये, ये जो पार्ट है नंबर लाइन, ये ऊपर ही का पार्ट है। ये बताता है डॉट डॉट कि ऊपर से ही नीचे निकल हम दिखा रहे हैं, वहीं का बीच का ही पार्ट है। वहाँ तो मुश्किल था क्योंकि नहीं हो पाता, तो इसको अलग कर दिया जाता है। अब वही इसमें नाइन पॉइंट की लीजिए आप, नाइन पॉइंट के बाद four point two six two one बता दे रहा हूँ। इस तरह आप सारे पॉइंट हैं, four point two six one, two six two, two six three, two six four, two six five, six, ठीक है, four point two six two nine तक आप इसको क्या कर लेंगे, इस पर ड्रॉ कर लेंगे। आपको क्या चाहिए था, four point two six two six, देखिए मिल गया। ठीक है, मैं इसको अलग से ग्रीन से लिखे दे रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा अलग दिखाई दे। आप अपनी कॉपी में ब्लैक से लिख लीजिएगा। देखिए मैंने four point two six two six यहाँ बता दिया कि ये यहाँ है। ठीक है यार, ये तो क्लास ओवर हो गई, इसमें दो ही क्वेश्चन थे। आगे की एक्सरसाइज हम करेंगे, बताइएगा ज़रूर कि आपको समझ आ रहा है या नहीं है। अगर समझ में नहीं आ रहा है तो मैं कुछ मॉडिफाई करूँ अपने अंदर, ठीक, कुछ बताने में कुछ बताइए, कुछ कमी हो वो बताइए, मैं सही करूँ। ठीक है, बताइएगा कमेंट करके। ठीक है, थैंक यू.